Hello friends, this is Divya, welcome back to my channel wellness and food. आज हम बनाएंगे सूजी के फूले फूले अप्पे, वो भी बहुत सारी वेजीज के साथ। तो चलिए देखते हैं इस हेल्दी से ब्रेकफास्ट को कैसे बनाया जाता है। Suji Ke Appe बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप सूजी ली है और ये सूजी मेरी फ़ाइन है। आपके पास फ़ाइन कोर्स जैसी भी सूजी हो आप वो ले सकते हैं। अब इसमें जाएगा आधा कप दही, ये भी हम इसमें ही डाल देते हैं। दही को सूजी में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। दही को सूजी में अच्छे से मिक्स करने के बाद मैंने उसी सेम बोल में आधा कप पानी ले लिया जिसमें मैंने दही लिया था। अब मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करूंगी। पानी लेकिन थोड़ा-थोड़ा करके डालना है, एक साथ नहीं डालना है। हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी भी डालते जाएंगे और इसको हम साथ-साथ मिलाते भी जाएंगे। तो यहाँ इसमें मैंने टोटल आधा कप पानी डाल दिया है और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देते हैं। दही और सूजी को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम अपने इस बैटर को कवर करके 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देते हैं ताकि हमारी सूजी फूल कर सेट हो जाएगी। सूजी को रेस्ट किए हुए 15 से 20 मिनट हो गए हैं और ये पहले से थिक हो गई है, यानी कि ये फूल कर सेट हो गई है। मैंने आधा कप पानी और लिया है इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए। अब हम फिर से थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसको, इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे। हम पानी भी साथ-साथ डालते जाएंगे और इसको मिक्स भी करते चलेंगे। अब इसमें जाएगा थोड़ा सा कटा हुआ महीन टमाटर, दो बड़े चम्मच महीन कटी हुई गाजर, दो बड़े चम्मच महीन कटी हुई शिमला मिर्च, फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया और अब हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच प्याज महीन कटे हुए। अगर आप हरी मिर्च खाते हैं तो आप इसमें हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। अब हम इन सब्जियों को अच्छे से इस बैटर में मिक्स कर लेते हैं। आप इस बैटर में अपनी चॉइस की और भी सब्जियां डाल सकते हैं, जैसे मटर, कॉर्न। सब्जियों को बैटर में अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम अपने बैटर में डाल देते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। नमक को भी बैटर में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। नमक को बैटर में अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम अपने बैटर में baking soda डालेंगे, लेकिन baking soda डालने से पहले हम अपने अप्पे पैन को रेडी कर लेते हैं। अप्पे पैन को रेडी करने के लिए मैंने फ्लेम को मीडियम किया हुआ है और अब इसके जितने भी मोल्ड्स हैं मैं उसमें दो-दो ड्रॉप्स oil डाल देती हूँ। अब हम अपने ब्रश की हेल्प से या हाथ की हेल्प से इस oil को चारों तरफ स्प्रेड कर देंगे इन मोल्ड्स में। हमने सभी मोल्ड्स को ग्रीस कर दिया है और फ्लेम को हमने मीडियम कर दिया है। अब हमारे बैटर में जाएगा आधी चम्मच baking soda.
अब सोडा के ऊपर थोड़ा सा पानी डालकर इसको फटाफट से हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की है और मैंने इसमें थ्री फोर्थ कप पानी का यूज़ किया है टोटल। हमारा पैन मीडियम गर्म हो गया है और फ्लेम भी हमारी मीडियम है। अब हम मीडियम फ्लेम पर ये जितने भी मोल्ड हैं इनमें एक इनमें एक एक चम्मच इस वाले बैटर का डालेंगे, लेकिन हम बैटर को ओवर नहीं डालेंगे, थोड़ा सा हम इसको कम रखेंगे क्योंकि हमने इसमें सोडा डाला है तो ये फूलेगा, तो इसलिए आप इसको थ्री फोर्थ ही भरें, इसको पूरा ना भरें। मैंने यहाँ सभी मोल्ड को फिल कर दिया है। अब मैं इसको कवर करके लो टू मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट नीचे की तरफ से पका लेती हूँ। मैंने अपने अप्पों को नीचे की साइड से दो से तीन मिनट पका लिया है। अब मैं इनमें ऊपर की तरफ भी दो दो ड्रॉप्स थोड़ा सा oil डाल देती हूँ। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें नहीं तो नहीं डालें। oil डालने से थोड़ा सा और क्रिस्पी बनते हैं। अब मैं इस टूल की हेल्प से, जो कि ये अप्पे पैन के साथ ही आता है, या किसी स्पून की हेल्प से इनको पलट देती हूँ और पलटने के बाद भी मैं कवर करके इनको लो टू मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट पकने के लिए छोड़ दूँगी। यहाँ मैंने सभी अप्पे को पलट दिया है। अब मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे इनको नीचे की साइड से भी सेक लेती हूँ। अब मैं अपने अप्पों को नीचे की साइड से भी चेक कर लेती हूँ कि ये नीचे की साइड से अच्छे से सिके हैं या नहीं सिके हैं। देखिए ये नीचे की साइड से भी बहुत अच्छे से सिक गए हैं। अगर आपके अप्पे नीचे की साइड से अच्छे नहीं सिके हैं तो आप, आप उनको एक से दो मिनट और पका सकते हैं लो टू मीडियम फ्लेम पर। चलिए अब हम अपने अप्पों को सर्व कर लेते हैं। ये अप्पे बहुत इजीली स्पून से निकल आते हैं, बिल्कुल भी स्टिक नहीं होते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ मैंने अपने अप्पों को सर्व कर लिया है और इनको मैंने केचप के साथ सर्व किया है। अगर आपको मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.